जान्जगी चापा जिले में रामवन गमन परियटन परिपत शिवरी नारेन के दूसरे दिन मुख्यातिती के रूप में 36 गड़ विदानसभा के अद्दक्ष डाक्टर चरंदास मेंत मौझूद रहे डाक्टर चरंदास मेंत ने अपने उद्दोधन में कहा कि ये बहुत खुशी की बात है कि राम वन गमन परियटन परिपत शिवरी नारेन का लोकारपन हो रहा है डाक्टर मेंत ने कहा कि भगवान राम के आसरवा से ही या मानस का पार्ट हो रहा है ये श्री राम की खुद की इच्छा है तब ही इस तरह कायुजन हो पा रहा है डाक्टर चानदास मेंत ने कहा कि कवीर परंपरा के नुसार जगत में चार परकार के भगवान राम है एक राम दसरत के बेटे हैं दूसरे राम घटगट में बैठे हैं और तीसरे राम ने पूरे ब्रह्मान को बनाया है और चोथे राम अन्य सभी के राम हैं डाक्टर मेंत ने कहा कि भले ही कावीर तुलसिया वालमिके के राम अलग अलग हो लेकिन सब में एक चीज़ समान है और वह है भगवान सरी राम डाक्टर मेंत ने कहा कि राम हम सबी के आत्मा में विराजमान हैं हम सब को राम का भरोसा है और जब तक हम उनके भरोसे रहेंगे कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड सकता इस दोरान चरंदास मेंत ने बड़े मंदिर में भगवान नर्नारेंड की पूझा अर्चना कर प्रदेश वास्यों की सलामती की मंगल काम न की वहीं मंच पर देश की विख्यात पार्शगाई का अनुरादा पोडवाल भी उपस्ति थी चतिस गर्व संस्कती हम परेटन विवाग ने अनुरादा पोडवाल को एक विशेश साड़ी से सम्मानित किया इस साड़ी में विशेश तोर पर राम दरवार कांग कन किया गया है यह साड़ी कोसा से निर्मेतेज से जांजगीर के कलाकारों ने तयार किया है कारिकर्म के दोरान राजिस्ट्री मेंथ डाक्टर राम सुन्दरदास जानजगीर कलेक्टर एसपी समेथ परेटन इंग संस्कति विवा के अधिकारी भी उपस्ति थे हमारे 37 गड़ की सरकार की देन है सिवरी नडायन को कि राम गमन पत या परेटन पत जो हमारी कलपना है कि भगवान जहां से राये थे हर चौखा कोरिया जिलेम पड़ता है जहां से राम चंजी ने अपने कड़ में हां रखे थे जिस रास्ते से आये थे यहां सबरी जी का इस्थान देखते हुए आगे बढ़े थे और उस इस्थान को हमारी सरकार ने कांग्रिस की सरकार ने गुपेजबगे की सरकार ने долларов की सरकार ने मिलने लिया है कि हम ये करके दिखाएंगे मैं कोई राजनितिक भास बेड़ता नहीं दे रहा हूं मगर कुछ लोग शिर्प नाम लेते हैं और कुछ लोग काम करके बताते हैं कि हम उनके सच्चे भक्त हैं, सच्चे पूत्र हैं, सच्चे मानने वाले हैं, तो हम सब लोग उनके सच्चे पूत्र हैं, सच्चे मानने वाले हैं और आत्मा से मानने वाले हैं कि भगवान राम हमारे थे, हैं और रहे हैं. 2023 के चुणास के चुणुअप प्रिल करहosition करना है हुँ Tuni Ram के ढुगू के ति रहा होगा। देखेh चाहे 2023 औध 2024 कोग स्वासिह हो चाहे mask gust plaque Bhagawan Ram यहां रहेंगे, Bhagawan Ram है, फद्स रहेंगे ही। अब उसको कोई स्वार्स का उत्रयश उत्रयश्ग करें कि निविस्वार्स उपयोग करें कि उसे आधियात्मिक उपयोग करें जो जैसा उपयोग करेगा वैसा उसको फल मिलेगा आप यहां पर आए हमारा सौभाग है कि मंच पर आज दो-दो माननी महंत महदय विराजमान है तो यह पूरा मंच बहुत ही जादा गरिमा में हो चुका है और इसके बनाया गया है और यह जो इसमृती चिन भेट किया जा रहा है यह बस्तर के हमारे कलाकारों के द्वारा बेल मैटल से भगवान राम की मूर्ती गढ़ी गई है और बहुत कम समय में उन्होंने इस मूर्ती को बनाया है तो यह मूर्ती भेट की जा रही है इसमृती चिन के रूप में अनुराधा पॉडवाल जे वार्डोप में एक कोसा सिल्का कोई सा भी वस्तर जरूर हो यह हमारे लिए सौभाग की बात है कि आज यह अंग वस्तरम हम उन्हें भेट कर रहे है मंत्री थैं कलेक्टर जितिंद्र शुक्ल जी राज की गमचा भेट किया जा रहा है प्रबंद संचालक मौदे श्री अनिल कुमार साहु जी ने प्रदान किया है भगवान राम राम है कनकर में विराज मान है हम सब के आत्मा में विराज मान है हम सब के दिल में विराज है अन है और जैसा की तुलसी बाबा कह गए तुलसी बिर्वा बाग के सीचत से कुमलाए राम भरोसे जो रहे परवत में हरियाए तो एक राम का भरोसा है हम सब को बरोसा है जब तक उनके बरोसे रहेंगे परवत में हमारा कुछ कोई नहीं बिगार सकता हमें सिर्फ राम से वक्ति है सिया राम से वक्ति है मरियादाम पुर्शोर